इस वक की बड़ी खबर माराश से आ रही है आपको बता देते हैं माराश के सीए में एकनाथ छिंदे ने अपना दिल्ली दोरा रद कर दिया है आज रात मुंबई से वो दिल्ली आने वाले थे लेकिन दिल्ली में बीजेपी ने ताउसे मंद्री मंदल विस्तार पर उनकी चर्चा का होनी थी लेकिन अब खबर या रही है कि वो आज रात दिल्ली अब एकनाथ छिंदे नहीं आ रहा है इस वक्त की ये बड़ी खबर है सूतर ये भी बताते हैं कि वो आप कल दिल्ली आ सकते हैं यानि माराश के मुंद्री एकनाथ छिंदे और देवेंदर फरनविस जो की डिप्टी सीय में करीब एक महीने से सत्ता में हैं लेकिन कैबिनेट का विस्तार नहीं हो पाया है जेपी में काफी ज्यादा मामला फंसा हुआ है वैसे शिंदे गुट का एक पेच शिव सेना पर दावेदारी को लेकर भी फंसा हुआ है आज उद्धव ठाकरे को जर्मदिन की बदाई जब सीम शिंदे ने दी तो पूर मुख्यमंत्री कह कर दी ठाकरे गुट को ये बुरा लगा कि शिव सेना अध्यक्ष कहकर क्यों नहीं बताया गया शिंदे गुट ये कहकर बारीकी से निकल गया कि मुख्यमंत्री पद अध्यक्ष से बड़ा है लेकिन शिंदे की नजर ठाकरे के राजपाट पर जरू टिकी रिया इसलिए उनका उद्धव को छोड़ दूसरे ठाकरे से बास्ता बढ़ता जा रहा है जिया बिलकुर ठीक सुना आपने एक नाथ छिंदे को ठाकरे पसंद है जैसे ही घड़ी का काटा दोपहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे